ओम शांति। आज 6 अक्टूबर 2022। आज की साकार मुरली से हमें गुण सीखने मिलता है, वो है पवित्रता का गुण। पवित्रता का गुण सबसे इम्पोर्टेंट गुण, जिस गुण को धारण करने से सारे गुण हमारे जीवन में आ जाते हैं। परमात्मा को भी पुकारते हैं, भक्ति के अंदर भगवान को याद करते हैं और गाते हैं, हे पतित पावन आओ, आकर हमें पावन बनाओ। पवित्र बनने के लिए ही परमात्मा को पुकारा जाता है। तो परमात्मा भी इस धरा पर आते हैं और हम बच्चों को हमारी पुकार सुन कर के आकर पावन बनने का मार्ग बताते हैं। पवित्र बनो, योगी बनो, ये पवित्रता की प्रतिज्ञा कराते हैं। पवित्र बनते हैं तो योग लगता है और जितना योग लगता है उस आधार से आत्मा संपूर्ण पवित्र बनती जाती है। तो संपूर्ण पवित्रता जीवन के अंदर धारण करना ये हमारा लक्ष्य है। अगर थोड़ी भी अंश मात्र भी कोई भी विकार है अंदर में, कोई भी विकार का अंश भी है अगर, तो वो संपूर्ण पवित्रता नहीं कही जाएगी। तो संपूर्ण पवित्रता की परिभाषा यही है कि संपूर्ण निर्विकारी होना, निरहंकारी होना और देह भान से मुक्त होना। तो जब हमारी ऐसी अवस्था है तो वो संपूर्ण पवित्र अवस्था है। कोई कंपनी में कोई प्रोडक्ट भी बनता है तो उस प्रोडक्ट की एक कसौटी होती है, उसमें कोई भी एक छोटी भी डिफेक्ट हो तो उसको हम परफेक्ट नहीं कहते हैं, उसकी वैल्यू कम हो जाती है, उसे परफेक्ट वाले प्रोडक्ट के साथ नहीं रखा जाता है। ऐसे ही कोई मूर्तिकार मूर्ति बनाता है, उसमें एक छोटी सी भी डिफेक्ट हो, एक छोटी उंगली भी टूट गई हो, तो वो मूर्ति को भी हम संपूर्ण मूर्ति नहीं कहेंगे, वो मंदिर में स्थापित करने योग्य मूर्ति नहीं होती है, उसे म्यूजियम में रख देते हैं। तो खंडित नहीं होना चाहिए। इसीलिए जब संपूर्णता की बात करते हैं तो कोई भी अंदर अंश मात्र भी डिफेक्ट ना हो, वही संपूर्णता है। ऐसे आत्मा के अंदर भी लेश मात्र, अंश मात्र भी कोई विकार न रहे, तब वो संपूर्ण पवित्र है। ऐसी अवस्था को धारण करना, तो ये परमात्मा से प्रतिज्ञा की, अपने आप से प्रतिज्ञा की है। इस प्रतिज्ञा को हमें पूरा निभाना है और ऐसी अवस्था को प्राप्त करने का पुरुषार्थ करना है।
क्योंकि जब हम अपने इस पुरुषार्थ में अग्रसर होते हैं तो अनेक परीक्षाएं भी आती हैं, उन परीक्षाओं को पार करना है। स्वराज्य लेने के लिए भी स्वतंत्रता सेनानियों ने बहुत कुछ सहन किया, तो अपनी संपूर्ण पवित्रता को, अपने स्वराज्य को लेने के लिए हमें भी कुछ भी सहन करना पड़े, लेकिन पवित्रता के गुण से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। जब हमारी पवित्रता को इतना इम्पोर्टेंस देंगे तो हमारे अंदर सारे गुण अंदर में आते जाएंगे। तो ये अभ्यास है, ये अटेंशन की बात है और अपना लक्ष्य है। इस लक्ष्य को साधने के लिए साधना करनी है, पुरुषार्थ करना है और अपने आप को परफेक्ट बनाना है। तो संपूर्ण पवित्रता यानी परफेक्शन वही हमारा देवत्व अंदर में लाती है। इसीलिए ऐसी पवित्रता का अभ्यास करें। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।